अलो एबरिबरन गूण बार्निंग मैं हूँ संध्या और आप सभी का स्वागत थे संध्या एंडरसोई में आईए मैं आपको अपने टैरिस गार्डन का टूर कराती हूँ मेरी छोटी सी टैरिस है और उस पे लगे हुए है मक्के के भुट्टे जो है आइफ देख सकते हैं और ये लग हुई ये तुराई और लगा हुआ है लोखी का बौध आ जो versionी लगर्डन में इसको कहते हैं कि मतलब कज़ Также सवोथ ये लगे हुए हैं सकरकंद के पेल और यहां पर इतना बड़ा फैला हुआ है सकर्कंद का पेळ कि फैलते ही जा रहा है फैलते ही जा रहा है रुकी नहीं रहा यह तो छोटे से पॉट में लगा हुआ है और यह कड़वा नीम मिठा नीम यह सारी चीजे मेरे टैरिस पर लगी हुई है गुलाब हैं दो तीन प्रिकार के जैसें हैं दो तीन प्रिकार की, ये सारे पॉधे मेरे गार्डन में लगे हुए हैं, जो कि मुझे बहुत ही अच्छे लगते हैं, एलो वेरा भी मेरे गार्डन में हैं, और ये फूलों का पॉधा, ये बहुत ही फूल खिल रहे हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं, ये मुम्फली का इस तरह से मेरा च्छोटा सा गार्डन और यहां पर कुछ नए पोधे लगाए हैं मिर्ची के और यह लगाई है तो रही यह लगाया परमल यह सारी चीज़ें लगी हुई है आसमान में बहुत अच्छे बादल हु रहा है मौसम बहुत अच्छा हु रहा है ऐसा काली घटाएं आ रही है ऐसा लग रहा है साइद बारिस आने वाली है यह मेरा लिली का प्लांट है यह 2-3 साल पुराना हो गया है और यह है purple heart यह बहुत लंबा होता जा रहा है एसे फैलता जा रहा है बहुत गरोगा है यह बहुत सुनदर लगता है बहुती संदर और यहाँ पर भी लगे हुए है क्या सक्करकन्द ये फैलते ही जा रहा है बहुत सकरकन हो गया है पूरे में इस तरह से मेरा छोटा सा मिनी टेरिस गार्डन चुकि मुझे बहुत ही जादा बसंद है अगर मेरे पास बड़ी जगे होती तो मैं और सारे पौधे लगाती ये लगा हुआ है सबसे प्यारा पौधा है मेरे करते ही जा रहा है इसकी कटिंग करके मुझे दूसरे कमले में लगाना है बहुत सुन्दर लग रहा है ये पारिस में और अच्छा हो गया है तो फिर मिलेंगे अगले टैरिस गार्डन की टूर पर अभी चलते हैं बाए बाए टेक्यार